क्या आपने कभी किसी पुरुष के गर्भवती होने और उसे डिलीवरी के बाद सरकारी राशि मिलने की बात सुनी है? यदि नहीं सुनी तो सुन ले और जान ले, क्योंकि कोडरमा में पुरुषों की भी डिलीवरी हुई है और उसके नाम पर राशि भी निकासी की गई है। यही नहीं, एक ही महिला की बहत्तर बार डिलीवरी की गई और एक महिला को तो एक साल में ही पंद्रह बार गर्भवती दिखाकर उसकी डिलीवरी के पैसे निकाले गए हैं। देखिए रिपोर्ट। कमाल, पुरुषों की भी करवा दी डिलीवरी। एक ही महिला की साल में पंद्रह बार डिलीवरी दिखाई गई। एक महिला के नाम पर बहत्तर बार दिखाई गई डिलीवरी। फर्जी डिलीवरी दिखाकर निकाल ली गई प्रोत्साहन राशि। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र सतगावां में डिलीवरी के नाम पर फर्जीवाड़ा। अब तक डिलीवरी के नाम पर पचास लाख का फर्जीवाड़ा। स्वास्थ्य केंद्र के क्लर्क और सहयोगी का कारनामा। ये कोडरमा के सतगावां का प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है। यहाँ के डॉक्टर दुनिया के सबसे टैलेंटेड डॉक्टर हैं। ये केंद्र भी सबसे महान है, क्योंकि यहाँ एक साल में एक ही महिला की पंद्रह बार डिलीवरी दिखाकर पैसे की निकासी की गई है। तुर्रा तो ये है कि एक महिला की बहत्तर बार डिलीवरी कराई गई, इसके साथ एक पुरुष की भी डिलीवरी के पैसे निकाल लिए गए।
इसकी भनक मुझे मिली थी लगभग पंद्रह बीस दिन पहले, तो मैंने इसकी जांच करवाई थी गुप्त रूप से और वहाँ इसके खाते को मैंने फ्रीज करवा दिया था। और दो दिन पहले मैंने अपने ज़िला के डी पी एम को वहाँ भेजा कि इसके बारे में जो विस्तृत जांच है उसे मुझे आप अवगत कराएं। वो वहाँ पे गए, जांच के बाद जो उन्होंने मुझे रिपोर्ट दी उससे स्पष्ट है कि इसमें वहाँ के कोई लिपिक और उनके कुछ सहयोगी मिले हुए हैं।
बताया जा रहा है कि अंजू नाम की महिला को साल में पंद्रह बार गर्भवती बताकर पैसे निकाले गए। एक बार की डिलीवरी में किसी महिला को चौसठ सौ रुपए मिलते हैं। इस आधार पर अब तक इस केंद्र से पचास लाख से अधिक रुपए की निकासी की गई है। फर्जी निकासी का आरोप स्वास्थ्य केंद्र के क्लर्क और उसके सहयोगी पर लगा है।
और उन्होंने बहुत सारे पैसे दूसरे खातों में, अपने खाते में भी ट्रांसफ़र करवाया है, जो एक गंभीर मामला है। मैंने तत्काल अपने ज़िले के उपायुक्त महोदया को अनुरोध किया कि आप इस पे एक उच्च स्तरीय जांच कमेटी बना दें और वो जांच करे इस मामले की। उन्होंने इसे स्वीकार कर लिया और ये जांच कमेटी कल से अपना काम शुरू करेगी।
और मैं ये कह सकता हूँ कि जो भी लोग इसमें दोषी होंगे, पाए जाएंगे जांच के बाद, चाहे वो किसी भी पद पे हो, लिपिक हो, कोई बाहरी भी हो या कोई और भी हो, उनके विरुद्ध कठोरतम कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
सिविल सर्जन इस मामले में पूरी तरह से तत्पर दिखे। उन्होंने पूरे मामले की छानबीन के लिए पहल शुरू कर दी है। केंद्र के खाते को फ्रीज कर दिया गया है। इस केंद्र में चल रही गतिविधियों पर भी रिपोर्ट मांगी गई है। अब देखना होगा कि क्या छनकर सामने आता है। कोडरमा से News11 Bharat के लिए आर्यन की report।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News eleven Bharat, सच है तो दिखेगा।